नए साल में सरकार कर्मचारियों के लिए खुश खबरी लेकर आई है और अब 2023 में कर्मचारियों के लिए सरकार पुरानी पेंशन योजना लागू करने जा रही है। इसके साथ साथ मिनिमम सैलरी भी बढ़ा कर 20,000 रुपे कर दी जाएगी जिसके बाद देश के 50% कर्मचारियों को फिर से पुरानी पेंशन योजना का लाब मिल पाएगा। विस्तार से बताएगे कि देश के वैसे कौन से कर्मचारी होंगे जिने सरकार पुरानी पेंशन योजना का लाब देगी और उनकी सालरी में इजाफा करेगी। सब कुछ आपको विस्तार से बताएंगे ताकि आप भी सरकार के द्वारा उठाई गए इस कदम का लाब ले पाएं। उससे पहले नमश्कार मैं निहा चौदरी कैमरा परसन विशाल के साथ और आप देख रही है जंता जंक्षिन। पुरानी पिंशन योजना को लेकर काफी सालों से संघर्ष चल रहा है और अब सरकार इस मुद्दे पर अपनी राय भी पेश कर रही है। पिंशन को लागू करने को लेकर सिलहाल बाच्चे चल रही है लेकिन इसी बिच सरकार कर्मचारियों को खुशखबरी दे रही है ताकि पुरानी पिंशन योजना को लेकर फिलहाल कर्मचारी जादा परिशान ना हो और सरकार इसके बीच का रास्ता निकालते हुए कर्मच सेलरी 15,000 रुपे की जगह 21,000 रुपे मिलेगा यानि के लगबग 6,000 रुपे का इजाफा हुआ है जिसमें कर्मचारियों को EPFO में भी बढ़ होतरी होगी और ऐसे में कर्मचारी ज्यादा कॉंट्रिबूशन कर पाएंगे जिससे भविश में रिटार्मेंट के बाद कर्मचा जिसके बाद 2023 के शुरुवात में फिर से मिनिममम सेलरी को बढ़ाकर 21,000 रुपे कर दिये गये हैं आपको बता दें कि जो पहले जो मिनिममम सेलरी 15,000 रुपे थे तो उस वक्त सेलरी पर पीएफ का कॉंट्यूबूशन लगभग 1250 होता था लेकिन अब जो बेसिक सेलरी को सीधा लाब मिलेगा इस बारे में सरकार ने ये भी कहा है कि जब कर्मचारिओं की मिनिममम सेलरी बढ़ा दी गई है तो सरकार अब करोडू रुपे का भार बढ़ गया है लेकिन इसके बावजूत सरकार कर्मचारिओं का बेसिक सेलरी बढ़ा देगी और ये शुरुवात जनवरी महिने से ही कर दी गई है यानि कि जनवरी के अंतिम दिन ही कर्मचारियों की सेलरी बढ़ा कर दी जाएगी यानि कि 2023 के पहले दिन से ही कर्मचारियों को सेलरी बढ़ा कर मिलेगा जिससे देश के लगबग 50,000 कर्मच पाएंगे पुरानी पेंशन योजना को लेकर काफी समय से बहशल रहा है और अब जब लोग सभा चुनाव नजदीक है तो इस मुद्दे पर और भी विचार विमश्च कर रहे हैं इसके साथ साथ चुनाव में भी पुरानी पेंशन योजना का मुद्दा प्रमुकता से जल्द ही पुरानी पेंशन योजना कर दी जाएगी केंडर सरकार से भी लगातार मांग की जा रही है लेकिन इस सरकार इस बारे में कुछ भी आँप सुनाई है आपको बता दें कि 2004 से पहले पुरानी पेंशन योजना के तइसके कर्मचारियों को पेंशन दी जाती correction का इस स्कीम को सरकार एक अप्रेल 2004 के बाद बंद कर दी है और अब राश्ट्रे पेंचन योजना के तहट सरकार कर्मचारियों के रिटार्मेंट के बाद उन्हें पेंचन देती है बागी ऐसी संभावना है कि जल्द ही देश में फिर से पुरानी पेंचन योजना को लागो कर जाएगा आप इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट वाक्स में बताईएगा आगे की तमाम ख़वरों के लिए जनता जंक्षन देखते रहें